है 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 एलो दोस्तों हम वित्षी अर्सास कर रहे हैं एक हमने दो पार्ट यह नहीं दो लेक्छे से खत्म कर दिये है एक हम एक वीडियो में काफी लंबी टैम तक हमें रहना नहीं पड़ता काफी आसान बहादसाम में समझाए जाएगा है हाँ बेट अगर कोई Hindi लिःते बाकर कोई गलती हो जाती है तो उसके लिए पहले बापी मांगतो हो आप से ठीक है को रही के कुछ लगने में गलती हो जाए तबड सारी इंचे है अट्छे समझाय जाएगा टीक है मातरा बातरा में अगर कोई गलती हो जाएगा प्लीज उसके लिए माफी चाहूँगा अब देखो व्यश्टी अर्सास के लेक्शन अमर थर्ड मगम बात करते हैं पढ़ने वाले केंद्रे समस्या किसे कहते हैं ठीक है केंद्रे समस्या किसे कहते हैं यह आपका बहुत जगह पूछा जाता है और यह कितने परकार की होती है तो स्कार्टक करते हैं और ध्यान से देखे हैं तो हमने का केंद्र्य समस्या पड़ते एक अर्थेभवश्टा के पास है थे कह अए थो की सिमित मात्रा में और जो मान भी आप सकता हैं वो के असी मित हैं तो ऊसी मित मातरा में परंटु उसमें रहने वाले मानवी समाज की आप सकते हैं क्या होती है तो असी मित होती है क्लिर है। तो पड़तेक अर्थिवरस्ता को आर्थिक समस्च्य का सामना पड़ता है इसके कारण एक समस्च्य पैदा हो रही है उसको आर्थिक समस्च्य कहते है तो आप यह लिखोगे समस्च्य के पास किया संसादन सीमीत मात्रा में परांतों उसमें रहने वाले मान में समाज के आउसकता है पूरी नहीं कर पाता है उसको क्या कहते हैं तो दुर्रप्ता जोड़िया है आगे यह समस्च्य पढ़ते एक अर्थिवरस्ता की क्या मन गई है और मूल समस्च्य बन कैंद्र केंद्र के यहीं कर देखकी केंद्र की समस्च्य कहा जाता है आश तो हीElikaृते हैं तो अरांसे ही सब्सक्य को समझाने वाल Clark पह आप देख़े लिए तो आपको क्हाँ इन आज आगा पढ़ते अर्थियस्ता को आरथियस्ता की अर्थियस्ता को सामणा करना पड़ता है इसके लिए उत्पादम किया जाने यानीओ ते पढ़िए प्रादम किया जाता है हिए sea जैने आपने क्या उगान मृनेगे ये तो बताओ स्कों कैसे करना ये टेकनी काउसे थीक होगे यानि इसमें टेखने की बत करो तो यहां पर और तुम हाबी रोग तो किसके लिए उगा रहे हो तो यहां पर बताओ करते हैं पहले और प्लिज अगर आपको यह वीडियो पसंद आ लिये तो प्लिज अपने दोस्तों को भी शेयर करो और प्लिज लाइक श्यर और सबस किया जाएं तो आप सामने देखो गए क्या उत्पादन किया जाएं पढ़ लेते हैं क्या अच्छा कंटेंट आपको मिल जाएगा क्यूंकि इससे क्या होगा ना क्या होता है कि आप यह अच्छा का से लिखना भी पड़ता है ठीक है इवन अगर ट्वाइलेवन क्लास जहां जिसके पास भी वेस्टी अश्टास है उसको भी अगर मालो चार पास नंबर में लिखने के लिए आता है कि क्या उत्पादन किया जाएं को समझाओ तो आप अच्छे से समझा सकते हो कितना आसान है आप से मेरी बाते को सुनते जाओ आपको आराम से यहीं पर याद हो कर लिया तो यह बी मातरा करो लुकित को समस्था ही आपके पास सबस्ता आपके पास यह लैंड है अब मानके चलो ही यह जार घज यंद माइग खाली पढ़ाना हो टाहित तो बॉलते हैं कि पहले बता होंगे किन बस्त्वगा वहाओ वहाओगे जाए बिसाड़े कर लो मन में तो बतीरी चीजें सारी हासिल नहीं होती है तो समय वस्तु को उसको बताओ उसके बाद कितनी मातर में करो गई यह बी बतातो तो दो पहले बात समझ मागई दोनों यह दोनों में दिक्कत ने किसी को भी देखो यह देखा लिखाए एक क evaporant करना संभव नहीं है यानि समस्सर वस्तु को बता हो का suppress क्या सकता हो शीय को करना पड़ता है चैन करना पड़ता है ठिक है कि वह किन वस्तु का चुनाओ करे कि यानि वस्तु को उतपाधन करे और तो कि आत्पादन किया जाएं कि दो बैलो इसलिए उसको चुनाओ करना पड़ता कि वह किन करना पड़ता कि वह किन वस्ता को उतपादन करें और जोड़ दे आगे किन वस्तों को असपादन किया जाए कि चुनाओ करने बाद आप मानलों अपने सेलक्ट कर दिया आपने पहले पाँच आइटम सोची थी पाँच में से आपने तीन अइटम सोची कि अभी इनको वाँ गां को आपका तो आपका यह भी सुनाओ करना पड़ेगा कि उन व कितनी मात्रा में उत्पादन किया जाए वक्षा है कि अनि भुश्प्रा ऐगर आपको देना खोता है यह है यदी एक अर्फेशा को अनेक वस्तुमें जैसे मान के चलो गे हुचा व्श्पादन चाहता है यह आदे सकता है कि और शेंग कि प्रभाक क , ऐसे का ? परम्तु सीमि संसादुनों के कारण इन सब भी वस्तोब लाधन नहीं किया जा सकता है है इसलिए अर्थेवेस्ता क्या करेगी ? sounds उत्पादक है वो चेयन करेगा कि किन वस्तमों का उत्पादन किया जाए और किसको छोड़ ले अब मान लो कि अर्थवरस्ण ने इन अनेक वस्तमों में से माना कि गेवू और बाजरा यह दो चीजें जो हुआना चाहता है यह उत्पादन करना चाहता है तो उसके पर डिवाना चाहते हो उसकी वो आपको डिसाइड करनी पड़ेगी क्योंकि आपके वास इंसादन जाए वो सीमीत मातरा में है तो हमने पहले वाला खत्म कर लिया यानि पहले क्या उत्पादन किया जाए कि समस्या तो आप देखो कि सामने आपके पास दूसरा चुका है ठ चनी की बात करने वाले क्या करने वाले तकनीग की बात हमने कार कैस अपादन किया जाए की समस्या किशतने मुख्य रूप से आपने तक्नीक के avatar क्योंसरा, तो उसने बुला जुआ र हिग घार का थे किसी ए यानि है की तकनीक के ड़ोप्योंसरा टेक्नीक, डटेक्निक हो keeping पुन्जी प्रधान तकनी और पुन्जी प्रधान तकनीक श्रम अब बला रहे तो वह फार पुन्जी होता है कुन सी है स्रम प्रधान तखनीक वह तखनीक familiar स्रम का उप्योग पुणजी की तुल्ना में क्या होता है अधिक होता है यायनि स्रम Pradhan प्रधान तखनीक वह तखनीक जिसमें labor का Yuse ज्यादव का capital से याई यानी plant machinery इन सबसे equipment से ज्यादा यूज किसका होगाओ यानी पूंजी का अप्योग स्रम की तुलना में अधिक होगा यानी पूंजी का अप्योग स्रम का अप्योग ज्यादा होगा ठीक है वो कौन से तक्ञिक से उत्पादन करना चाहते है उसको डिसाइड करना पड़ाएगा ठीक है कि वो मुची प्रधान तक्णिक से करना चाहेगी यह पर उस जजी प्रकार की समस्ट्र के शायते हैं के समस्ट्र belong तो सिंपल में सरण उसके लाव कपड़ों काल नहीं हाथ करग से बनाएं वाले तो कपड़ों कपड़े बनाने का मैं हाथ Nicholas से भी हो सकता है तो आधुनिक प्यों curling के साथा जो सकता है अगर पर्थे वर खिर КBir आती अर्थवस्था तो वह पूंजी प्रदान तक्निक के उन जोडा हो गया एसे में अर्थवस्था को कपड़े के उतपादन के लिए दोनुं यह चैन करना पड़ता है कि वह कौन से वाधदन का वो कउन से टेकल करें ठीक है आप अराम से जो आई वो एकनामिक सो एकाउंट सो डिफरेंसिस हैं अपने दोस्तों को अपने भाइयों को आप सब्सक्राइब अच्छा सा डिटा आपको प्रोवाइड किया जाएगा ठीक है ना कोई भी ऐसा डेटा नहीं दिया जाएगा जो को को समझना है ठीक है अब बि सामने आगे है है फच्छा किसके लिए उत्पादन डिन किया जाए ठीक है तो असमें लिखा हो इक रिक समस्या जो है वह वह आनकानी बस और सेवाओं की वितरिडितों की समस्या यहाँ पूछा जाग जցन करता है तकनी यहां पर बोला किसके लिये अत्पादन किया जाए जो आपने पहले वाले में किया कि पहले सोचा क्या हुगाना कितनी मात्रम उगाना है वह भी सोच लिया तो इसने बोला अर्थ- आर्थ- इसको र्ष्ट्याοι के वितरन कि समस्या भीकेते हैं आगे इस समस्या के दो पहलो है पहला व्यक्तिकत वित्रण करना है या कार्यात्मक वित्रण करना है अगर हम व्यक्ति का वित्रण के बात करते हैं तो उसने बोला व्यक्ति का वित्रण सभी प्राई यह है कि उत्पादन का यह जो आपने उगाया है उसका समाज के विभी व्यक्तियों और परिवारों में किस परकार वित्रण से भी है तो आपको पता है कि परिवारों यानि व्यक्तियों की जो आये होती है वो उपर नीचे होती है बेरी आये कुछ और होगी आये कुछ और होगी किसी और की आये कुछ और होगी ठीक है तो आये में असमामता पाई जाती है तो उसमें बोला कि व्यक्ति अभी घेंतों क ना देखो यहां पर हम व्यक्ति का वित्रन से विप्राइए उत्पादन का समाज के विभीन वर्गों व्यक्तियों और परिवारों में किस प्रिकार से वित्रन किया जाए इसका समध आई के असमानता से होता है समाज के विभीन संसादों में अब संसाद कोंसे भूमी पूंजी इस्रम और उद्यम या आपको याद अखने इन में उत्पादन का पट्वारा कैसे करोगे और इसका समध आए के वित्रन की असमानता से नहीं है लिखा हुए नहीं है कि अगा है दो पहलों की समध्से करोगे इसका के असमानता से समध्से से भी समंध होता है जब कि कार्यात्मक बोलूँगा तो उत्पादन के विविन संसाद में जैसे भूमी पूंजी स्रम उद्यम है उसमें उत्पादन का पट्वारा कैसे करोगे यह नहीं कुछ तो कैसे इन में पट्वारा करोगे ठीक है और इसका संबंध त्या वोला राष्ट्टे आएगे वि पूंजी स्रम और उद्यम वुट्धियम यह 4 खारक होते है अगर जैसे यह अगर बोले को यह विविवी प्लेवाले कार्यास प्लेवाले कंशा ओं तो इस चार रूँआ होगे आप कोई बोले का इनकम क्योंती है बताओ इंको पारकत मिलती है अगर आप इस उत्पारादन पूछे का तो यह चार नाम आते हैं बड़ कई पेपर हम पूछता है इनकम यानि कारक आये वह बताओ ना यह कारक लागत दिन जो उनको देनी पड़ती है वह बताओ ना तो उसका मतलब यह होता है कि भूमी को क्या मिलता बच्चा इसके बद्दे भूमी लेगा बच्चे उ आपको लेगा रेंट लेगा आपका बेचा इंट्रस्ट आपकर पैसा लगाओ गें तो मिलेगा श्रम को क्या देना पड़ता बच्चा इसको देना पड़ता आपको वेजिस इक है ना जिसको हम हिंदी में क्या कहते है हिंदी में श्रम को क्या कहते है श्रम ना इंग्लिश तब को याद रखता है उत्पादन के संसादन यानि जो उत्पादन के कारक है फेक्टर प्रोडक्शन वो भूमी पुंजी स्रम उद्यम यानि चार होते है लेंड लेबर कैपिटर एंटर्प्नाउट्शिप जबकि कारक आये बोलूँगा यानि फेक्टर इंकम बोलूँगा पुंजी के ब्याज श्रम को क्या मिलेगी वेजिस का इंदी मिनिंग प्लीज आप देख लेना ठीक एक बार और उद्यम को अगरम बात करेंगा लाव ठीक है आपको क्लियर होगे दन उद्यम मतला में मन्दा तो देको यला पाट यह पर खतम करते हैं काफी हमने थोड़ा स आपको समझ में आया तो एक लाइक तो बनता है काफी मैनत करने पड़ती है वीडियो मनाने में टीक है तो तब तक में तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों मिलते हैं एक नेक्स पार्ट में